Hello friends, welcome to my channel Examprep247। दोस्तों, पिछली video के अंदर Inequality चैप्टर का बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर किया था, जिसके अंदर कंप्लीट बेसिक फंडामेंटल्स और उसको सॉल्व करने की अप्रोचेस देखे थे और साथ ही साथ Inequality चैप्टर के कुछ क्वेश्चंस को भी सॉल्व किया था। दोस्तों, आज मैं उसी का नेक्स्ट वर्जन लेके आया हूं, जिसको बोलते हैं either-or case. दोस्तों, Inequality चैप्टर से आपके कई सारे एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन प्रेजेंट होते हैं, खासकर बैंकिंग एग्जाम के अंदर देखा जाए तो आपके 3 से 5 क्वेश्चन आपके इस चैप्टर से प्रेजेंट हो जाते हैं। तो 3 से 5 जो क्वेश्चन आपके प्रेजेंट होते हैं दोस्तों, तो इस चैप्टर में either-or के केस से 1 से 2 क्वेश्चन आपके जरूर प्रेजेंट किए जाते हैं और इसका कॉन्सेप्ट समझना बहुत जरूरी होता है। एक्चुअली कॉन्सेप्ट बहुत इजी होता है और इजी होने के साथ साथ इसके जो नंबर आप इजीली पा सकते हैं, क्वेश्चन गलत होने की संभावना ऐसा पर नहीं होती है। ठीक है, तो किस तरीके से अप्रोच लेते हैं either-or के केस की पूरी ट्रिक या पूरा कॉन्सेप्ट क्या होता है, आइए दोस्तों देख लेते हैं either-or case of inequality. Clear? चलिए दोस्तों, सबसे पहले अपने को ये पता होना चाहिए कि Inequality में either-or case होता क्या है। तो दोस्तों, either-or जो केस होता है उसका मैं पूरा बेसिक फंडामेंटल आपको पहले समझा देता हूं। देखिए दोस्तों, अपने पास क्या है कि दो कंडीशन है। पहली कंडीशन है, दो सिंबल देखे होंगे आपने, एक सिंबल तो ये रहता है और दूसरा सिंबल दोस्तों क्या होता है अपने पास, ग्रेटर और इक्वल होता है। क्लियर? इसकी अगर मैं बात करता हूं, इसकी अगर मैं बात करता हूं तो अगर मैंने सपोज करिए कि एक स्टेटमेंट लिखा है A is less than equal B और इसके ब्याफर जो मैंने कंक्लूजन लिखे वो कंक्लूजन क्या है दोस्तों, A is less than B, ये पहला कंक्लूजन, और दूसरा है A is equal B। ऐसे ही इस वाले केस में स्टेटमेंट लिखे हुए हैं, इसका स्टेटमेंट का आपका दे रखा है कि A is greater और इक्वल B, तो इसके दोस्तों कंक्लूजन मैंने लिखे हैं वो है A is greater B और दूसरा दे रखा है A is equal B। तो दोस्तों अपने को ये चेक करके देखना है कि यहाँ पर अपनी कंडीशन क्या प्रेजेंट होती है। तो पहले मैं कुछ कॉन्सेप्ट बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है। तो इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट जब तक आप नहीं समझेंगे तब तक इन चीज़ों को करने में समस्या आ सकती है। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मैंने पिछले वीडियो के लिंक्स अपलोड कर रखे हैं, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके पिछले वीडियो को देखेंगे, जिससे आपको Inequality का फर्स्ट पार्ट आपको मिलेगा, जिससे आप उसके कॉन्सेप्ट को इजीली समझ पाएंगे। ठीक है, तो पहले आप उस वीडियो को देखिए, then आप इस वीडियो को देखिए, तो आपको कंटिन्यूअसली आपको पूरा कॉन्सेप्ट प्रेजेंट हो जाता है Inequality के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। ठीक है, तो वहां पर मैंने तीन कॉन्सेप्ट बताए थे। हमने उन्हें सबसे पहले वहां पर देखा क्या था, हमने समझा था कि what is arrow method.
तो एरो मेथड में पहला पॉइंट क्या था, एरो हमेशा जाता है कहां पर, ओपन साइड से क्लोज साइड की ओर। दूसरा केस, अगर सपोज कंक्लूजन में ये वाला सिंबल या फिर ये सिंबल प्रेजेंट होता है तो उस केस की कंडीशन क्या थी कि सोर्स से डेस्टिनेशन के बीच में जितने भी सिंबल प्रेजेंट है उनमें से एटलीस्ट वन सिंबल, अगर ग्रेटर की बात करेंगे तो ग्रेटर और इसकी बात करेंगे तो ये, तो एटलीस्ट एक बार ये सिंबल प्रेजेंट होना चाहिए, मतलब एटलीस्ट वंस प्रेजेंट होना चाहिए। सेकंड केस में अगर कंक्लूजन में ये चीज या फिर आपकी ये, यानी कि ग्रेटर इक्वल या फिर क्या दे रखा है, लेस इक्वल दे रखा है कंक्लूजन में, और इनको अगर अपने को सही करना है तो इसकी कंडीशन क्या होती है दोस्तों कि यहाँ पर सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन तक जितने भी सिंबल प्रेजेंट होंगे तो उसमें क्या होता है कि जो इक्वल है ना वो ब्रेक नहीं होना चाहिए, इक्वल सिंबल ब्रेक नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ब्रेक नहीं होने का मतलब क्या होता है बेसिकली, देखिए यहाँ पर कंडीशन के क्वेश्चन क्या बन सकता, अगर सपोज करिए कि आप इस चीज को सही करना चाहते हो कंक्लूजन में, अगर ये वाला सिंबल सही है तो ये कब सही हो सकता है, इसके कॉम्बिनेशंस क्या क्या बन सकते हैं, तो उनमें ये सिंबल तो प्रेजेंट होना ही चाहिए, है ना, या फिर इसके साथ में ये तो हो ही सकता है, साथ में अगर इक्वल भी हो जाएगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। या तो ये सिंबल प्रेजेंट हो ग्रेटर और इक्वल, अगर कॉम्बिनेशन मिलाना भी है ना तो इस सिंबल के साथ में इक्वल ही और प्रेजेंट होगा तभी केवल आपका ये सही हो सकता है, अदरवाइज नहीं हो सकता। इस वाले सिंबल के केस में भी देख सकते हैं कि अगर इस तरीके से बात करें तो ये सिंबल तो होना ही चाहिए, अगर कॉम्बिनेशन में और भी सिंबल आना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ इसके साथ में इक्वल और आ सकता है। इन केस सपोज करिए कि अगर कंडीशन ऐसी हो जाए, कंडीशन आपकी बन जाए, जैसे मान लीजिए आपका एक सिंबल ये आ जाता है, एक सिंबल ये आ जाता है और फिर आपका ये वाला आ जाता है, तो इस केस में दोस्तों देखेंगे तो यहाँ पर आपका देखिए इक्वल प्रेजेंट नहीं है, इन दोनों में तो इक्वल है, यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है। उस केस में दोस्तों ये वाला जो सिंबल है वो क्या हो जाएगा अपना, ये गलत के केस में काउंट हो जाता है। और दोस्तों तीसरा जो पॉइंट मैंने आपको बताया था वो भी मैं थोड़ा सा समझा दे रहा हूँ आपको, तीसरे केस में क्या प्रेजेंट होता है। जो तीसरी कंसेप्ट है वो है आपका इक्वल का सिंबल। तो इक्वल का सिंबल दोस्तों कब प्रेजेंट होता है कि आपके सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन तक जितने भी सिंबल हैं उनमें सिर्फ और सिर्फ आपका इक्वल ही होना चाहिए, ना ग्रेटर, ना आपका ये लेस देन, ना ग्रेटर इक्वल और ना ही लेस इक्वल, यानी इनमें से कोई भी सिंबल नहीं होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ क्या होना चाहिए, इक्वल सिंबल प्रेजेंट होना चाहिए, तब जाके आपका इक्वल सिंबल क्या हो जाएगा, परफेक्ट हो जाता है। तो ये आपका जो बेसिक फंडामेंटल था वो चीज मैंने आपको पिछली क्लास के अंदर, पिछली वीडियो के अंदर बता दिया था। आगे चलते हैं हम लोग, तो इनकी जो बात कर रहे थे तो वो यहाँ पर कंडीशन क्या थी कि यहाँ पर आपको बी से ए की तरफ जाना है। इस बार आप अपने को किधर जाना है, देखिए बी से ए की तरफ जाना है, तो देखिए बी से ए की तरफ जाने के लिए एरो जा रहा है कि नहीं जा रहा? हाँ जी बिल्कुल जा रहा है, क्योंकि हमें हमेशा ओपन से क्लोज साइड की ओर जाना होता है, तो जा सकते हैं। अब देखना था कि जब ये वाला सिंबल प्रेजेंट हुआ ना, देखो इनमें से प्रेजेंट हुआ, तो इस सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन तक के बीच में जितने भी सिंबल उनमें से एटलीस्ट वन टाइम ये सिंबल प्रेजेंट होना कंपलसरी है, जो कि यहाँ पर नहीं है। अब कुछ लोग बोलेंगे यहाँ पर है तो लेस देन, बट ये आपका लेस देन नहीं है, ये लेस देन और इक्वल है, ये सिर्फ लेस देन है आपका। इस वजह से ये वाला जो आपका कंक्लूजन बन जाता है ये क्या माना जाता है दोस्तों, आपका इनवैलिड माना जाएगा, मतलब सही नहीं है। अच्छा दूसरा केस चेक कर लेते हैं आपका इक्वल बी। तो इक्वल की कंडीशन दोस्तों मैंने क्या बताई थी, तो इक्वल की जो कंडीशन थी दोस्तों, तो उसके लिए मैंने बताया था सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन तक के बीच में जितने भी सिंबल होंगे वो सब सिर्फ और सिर्फ इक्वल ही होंगे, उसके अलावा और कोई सिंबल प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। तो ए से बी के केस में देखें तो यहाँ पर सिर्फ इक्वल नहीं है, इस वजह से ये भी चीज क्या बन जा रही है दोस्तों, इनवैलिड बन जाती है। क्लियर। अब देखिए, अब देखो अकेले इसकी बात करें और अकेले इसकी बात करें तो अभी कहीं ना कहीं ये दोनों के दोनों कंक्लूजन इंडिविजुअली सही नहीं हो रहे, इंडिविजुअली गलत नहीं हो रहे। क्लियर है। तो यहाँ पर कंडीशन क्या आ रही है कि अगर इसके साथ में इसके साथ में, अब एक देखो लिमिट पार करके जब हम सोचने की कोशिश करें कि अगर मैं इस फर्स्ट कंक्लूजन को और सेकंड कंक्लूजन को मिक्स कर देता हूँ, अटैचमेंट में दे देता हूँ, तो इसको इसको मिलाने पर क्या प्रेजेंट हो जाएगा दोस्तों, ए is less than तो मैंने यहाँ से ले लिया और जो इक्वल है वो मैंने इधर से ले लिया और मैंने क्या लिख दिया बी। तो अब चेक करके देखिए ये वाला जो कंक्लूजन बनेगा कंबाइंड वाला, इसके अकॉर्डिंग सही होगा कि नहीं होगा। बी से ए की तरफ जाना है, बी से ए की तरफ जाना है, बिल्कुल जा पा रहे हैं और यही सिंबल आपका प्रेजेंट है, that means अब कंक्लूजन क्या और आपका सही। इस कहानी से दोस्तों क्या निकल के आया, ये दोनों कंक्लूजन जो हैं वो आपका इंडिविजुअली, दोनों कंक्लूजन आपके इंडिविजुअली सही भी नहीं है और गलत भी नहीं है। तो इंडिविजुअली सही भी नहीं होने चाहिए, इंडिविजुअली गलत भी नहीं होनी चाहिए। उस केस में यहां पर कंडीशन क्या आ रही है, इन दोनों के बीच में हम क्या लगा सकते हैं दोस्तों, Either-or की कंडीशन प्रेजेंट कर सकते हैं। ए और बी की बात हो रही है, दोनों में आपके वेरिएबल भी ठीक हो गए और आपके यहाँ पर देखा जाए तो ए और बी दोनों सेम भी प्रेजेंट हैं और दोनों इंडिविजुअली आपके क्या हो रहे हैं, इनवैलिड भी हो रहे हैं, है ना। और उस केस में आपके इंडिविजुअली दोनों आपके परफेक्टली सही भी नहीं है। तो देखो इसका मतलब हुआ क्या बेसिकली, इसका मतलब हुआ कि सपोज करिए कि अगर मैं ए और इस तरीके से प्रेजेंट करूं वैल्यूज को, तो इस लेस देन सिंबल के लिए अगर ए की वैल्यू में नाइन रखता हूं तो इसकी वैल्यू में टेन रख सकता हूं। और इक्वल के लिए, इक्वल के लिए अगर देखा जाए तो अगर इसकी वैल्यू मान लीजिए मैं नाइन रखूंगा तो इसकी वैल्यू भी मैं क्या रखूंगा, नाइन रखूंगा।
तो अगर नाइन और टेन की बात देखें तब तो ये वाला सिंबल सही है, नाइन एंड नाइन की बात देखें तो ये सेकंड वाला केस सही है। तो मतलब ये दोनों ही केस आपके एक साथ सही नहीं हो सकते, या तो छोटा होगा ए बी से या फिर वो बड़ा हो, बराबर हो सकता है, बट कभी भी दोनों एक साथ पॉसिबल नहीं है। इस वजह से यहाँ पर या तो ये सही है या तो ये सही है। तो इसी चीज को आपने इन दो कंक्लूजन के अंदर तोड़ रखा है। तो अगर देखिए यहाँ पर कंडीशन अगर पहला वाला सही हो करेंगे तो दूसरा वाला तुरंत गलत हो जाएगा, और दूसरे वाले को सही करेंगे तो पहला वाला तुरंत गलत हो जाता है। तो इस वजह से आपका इस Either-or की सिचुएशन को एक नाम और दिया जाता है कि जो Either-or कंडीशन होती है it is also known as a complementary pair. Complementary pair. तो इसको और किस नाम से जान सकते हैं दोस्तों, हम लोग कॉम्प्लीमेंट्री पेयर के नाम से जान सकते हैं। सेम कंडीशन हम दूसरे वाले इस, इसमें सवाल में देख लेते हैं। इसमें कंडीशन दे रखी है कि सेम सिचुएशन है, तो इस बार हमें ए से बी की तरफ जाना है, तो ए से बी तक हम जा सकते हैं, एरो तो गया, बट क्या यही सिंबल आपका यहाँ प्रेजेंट है? बताइए। सोर्स से डेस्टिनेशन के बीच में ग्रेटर सिंबल की बात आई तो देखो greater symbol at least one source to destination present होना चाहिए, जो कि नहीं है। इस वजह से इसको यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, इनवैलिड बोल रहे हैं। और ये वाला जो केस है इक्वल तब सही मानते हैं जब सारे केस आपके क्या होने चाहिए, सिंबल में इक्वल ही होने चाहिए, जो कि नहीं है, तो इसको भी क्या बोला जाता है दोस्तों, इनवैलिड हम बोल सकते हैं। अब देखो अगर इस अकेले की बात करें तो ये भी सही नहीं है, अकेले की बात करें ये भी सही नहीं है, पर जैसे ही हमने इन दोनों को मिला दिया तो ये चीज़ क्या बन के आ रही है दोस्तों आपका ये, तो ये कंडीशन आपकी इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाती है, परफेक्ट हो जाती है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी आपके दोनों कंक्लूजन में से इंडिविजुअली दोनों गलत भी नहीं है और इंडिविजुअली दोनों सही भी नहीं है। That means या तो पहला सही हो सकता है या फिर आपका वो दूसरा, क्योंकि इसी केस को आपके दो कंक्लूजन के अंदर तोड़ा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर वैल्यूज पुट करने की अगर बात करें तो a is greater equal b की बात करें तो a अगर मैंने दस ले लिया है तो इस सिंबल के लिए, ग्रेटर सिंबल के लिए b की वैल्यू क्या रखी जाएगी, मान लीजिए नाइन। अब मान लीजिए अब ये इक्वल की बात करें तो a की वैल्यू अगर टेन है तो b की वैल्यू भी क्या रखेंगे हम, टेन। अगर यहाँ से इसको कंपेयर करते हैं तब तो आपका कौन सा सही होगा, ग्रेटर वाला सही होगा, और जब इससे टेन की बात करते हैं तो कौन सा सही होगा आपका, इक्वल। तो दोनों एक साथ सही नहीं है, मतलब कि अगर मान के चलिए इसको सही करते हैं तो ये गलत हो जाता है और इसको सही करते हैं तो ये गलत हो जाता है। इस सिचुएशन को लेते हुए या Either-or को क्या बोला जाता है आपका, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर भी बोला जाता है। इस चक्कर में देखें तो यहाँ पर भी इस केस में भी हम लोग क्या लगा देंगे दोस्तों, Either-or का केस लगा देंगे। ठीक है, तो ये कुछ कंडीशंस बन जाती है जिसके केस में हम अप्रोच ले सकते हैं कि Either-or बेसिकली होता क्या है और किस तरीके से इसको अप्रोच में लेके आते हैं। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ ये वाली बात आपको समझ में आ चुकी होगी। ठीक है, अब मैं आगे चलता हूँ, एक एग्जाम्पल मैं आपको और समझाऊंगा जिससे आपको एग्जैक्टली समझ में आएगा चीजों में डिफरेंस क्या होता है बेसिकली। क्लियर, चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। देखिए अगला सवाल आपका कुछ इस तरीके से दे रखा है, ये सवाल है आपके। अब देखो इसमें मैं इस वाले की बात कर रहा हूँ, फर्स्ट वाले की। क्लियर, चलो आपका जो सवाल दे रखा है कि A is greater B greater sorry greater equal B और ग्रेटर इक्वल सी और ग्रेटर आपका डी। अब कंक्लूजन पहला ये दे रखा है कि भाई ए ग्रेटर सी और दूसरा केस क्या दे रखा है ए इज इक्वल सी। अब इस केस में देखते हैं तो अब ए से देखिए एरो कहाँ जाएगा, सी की तरफ जाएगा, तो ए से बी जा सकते हैं और बी से सी जा सकते हैं, मतलब एरो, एरो तो गया, बट ये सही तो तब होता ना जब ये सिंबल ग्रेटर वाला सिंबल इस पूरी चेन के अंदर प्रेजेंट होता एटलीस्ट वंस, जबकि नहीं है। इस वजह से ये फर्स्ट वाला जो केस है इसको मैं क्या मान के चलूंगा, इनवैलिड मान के चलूंगा, मतलब परफेक्ट नहीं है, कह नहीं सकते आपका क्या होगा, फाइनली नहीं है इसमें, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, डाउटफुल कंडीशन, कंक्लूजन भी बोल सकते हैं। ऐसे इस वाले केस की बात करते हैं तो ए इक्वल सी है, तो ए इक्वल सी की कंडीशन में देखें तो इक्वल सिंबल कंक्लूजन में सही केवल तब हो सकता है जब सोर्स से डेस्टिनेशन तक सारे सिंबल सिर्फ और सिर्फ क्या होना चाहिए, इक्वल ही होना चाहिए और कुछ अटैच में नहीं होना चाहिए। मतलब अटैचमेंट का मतलब उसके साथ में ग्रेटर लेस ये सब कुछ नहीं हो, केवल और केवल इक्वल होना चाहिए, जो कि सोर्स से डेस्टिनेशन में नहीं है ऐसा। क्लियर? इस वजह से इसको भी क्या बोला जाता है आपका इंडिविजुअली इनवैलिड बोला जाता है। ठीक है, अब देखिए अगर मैं इन दोनों को मैं अटैच कर देता हूं तो अ-, दोनों को अटैच करने पर मेरे पास में क्या रिजल्ट आ रहा है, इस तरीके से आपका सी रिजल्ट प्रेजेंट हो रहा है। अब एक चीज एक्चुअल में देखिए, ए से सी के बीच में अगर कंक्लूजन निकाला जाए तो फाइनली अपने पास यही तो निकल के आ रहा है, हैं? और इन दोनों को मिलाने पर आपका ये प्रेजेंट एग्जैक्टली हो गया। That means अब दोनों को मिलाने पर सही बन रहा है, इंडिविजुअली सही नहीं है, इंडिविजुअली गलत नहीं है। इस वजह से आपका दोनों को मिलाने पर ये वाली चीज आपकी परफेक्ट निकल पा रही है। तो हम कह सकते हैं या तो ये वाला सही होगा या तो ये वाला सही होगा। तो इस केस में देखेंगे तो पहले क्वेश्चन का आंसर जो आ रहा है इसके अंदर हम लोग ईदर और की कंडीशन को प्रेजेंट करेंगे। केस नंबर सेकंड, अब मैं इधर लिख लेता हूं। केस नंबर सेकंड के लिए A is greater equal B, greater equal C और ग्रेटर डी। इसका पहला कंक्लूजन है बी ग्रेटर डी और दूसरा केस दे रखा है बी इक्वल डी। अब इस केस में देखेंगे तो एरो जाएगा आपका बी से डी की तरफ। चलिए बी से डी लेके चलते हैं, तो बी से डी तक पहुंचे, सी तक, और सी से लेकर हम लोग डी तक पहुंचे। तो बी से सी, सी से डी पहुंच गए, तो एरो तो गया, मतलब कंडीशन क्या है आपका, एरो तो गया। अब देखो यही सिंबल क्या इस चेन के अंदर प्रेजेंट है। मैंने पहले ही आपको बता रखा है कि आपका अगर ये वाला और ये वाले सिंबल की बात होती है तो ये सिंबल सोर्स से डेस्टिनेशन में एटलीस्ट एक बार प्रेजेंट होगा, तभी कंक्लूजन आपका परफेक्ट होगा, सही हो जाएगा। That means देखो यहाँ पर ये सिंबल प्रेजेंट हो गया, मतलब ये वाला जो आपका कंक्लूजन है ये क्या बन जाता है दोस्तों, डेफिनेट ट्रू बन जाएगा।
इसकी बात करें तो ये तो इक्वल सिंबल है, इक्वल के केस में तो आपके सारे सिंबल इक्वल होने चाहिए, जो कि नहीं है, तो इसलिए इसको क्या बोला जाएगा दोस्तों, इनवैलिड बोल सकते हैं। कैन not से के केस में आपको कंफर्म नहीं है आपका क्या होगा, कोई बड़ा यहाँ पर दे रखा है तो कुछ कंफर्मेशन नहीं है बहरहाल, ठीक है, तो इसको भी क्या बोल दिया, इनवैलिड। तो अब देखिए इसमें ये वाला जो केस आ रहा है इसको तो डेफिनेट ट्रू बोल दिया, जबकि इसके केस में इसको इनवैलिड बोल दिया। तो बताइए क्या यहाँ पर either-or लग सकता है? नहीं लग सकता। अब एग्जैक्टली अगर देखें बी और डी के बीच में जो संबंध निकल के आएगा, तो बी और डी के बीच में जो संबंध फाइनली निकल के आएगा वो आपके पास में ये प्रेजेंट होगा, और ये वाला चीज आपके यहाँ पर दे रखा है। जब यहाँ दे रखा है तो एट मीन्स फर्स्ट कंक्लूजन क्या बनेगा, डेफिनेट ट्रू बन जाता है। जबकि कंडीशन क्या आती है आपकी, दोनों कंक्लूजन इंडिपेंडेंटली इंडिविजुअली सही नहीं होने चाहिए। जबकि ये तो आपका क्या हो गया, बिल्कुल परफेक्ट हो गया ना, जबकि यहाँ पर क्या होना चाहिए, परफेक्ट नहीं, ये डाउटफुल अगर होता देन इस कंडीशन को either-or बोल पाते। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर जो आंसर निकल के आ पाएगा वो चीज क्या निकल के आएगी, ओनली फर्स्ट फॉलो, क्योंकि सेकंड वाला इनवैलिड है वो गलत हो जाएगा, तो सही वाला आपका ये। अच्छा तीसरी कंडीशन में आपको और बता दे रहा हूँ, तीसरी कंडीशन में क्या है कि A is greater B greater equal आपका C और नेक्स्ट आपका D, कुछ इस तरीके से आपका वही क्वेश्चन ले लिया मैंने। और यहाँ पर पहला कंक्लूजन दे रखा है C is greater A और दूसरा जो दे रखा है वो है आपका C is equal A। अब देखिए C से A की तरफ जाना है, C से B क्या आप जा सकते हो? नहीं। हमेशा मैंने बताया था आपको किधर जाना होता है, हमेशा ओपन से क्लोज साइड की ओर जाना होता है। तो देखिए यहाँ पर तो अब देखिए ये वाला एरो तो इधर की तरफ जा रहा है, मतलब बी की साइड में ओपन गेट है और सी की साइड में क्लोज गेट है, तो इधर से इस साइड में तो पॉसिबल है ही नहीं। मतलब इस कंडीशन के अंदर देखें तो आपका जो एरो गया ही नहीं। जब एरो नहीं गया तो ये चीज क्या बन जाती है आपकी दोस्तों, डेफिनेट फॉल्स बन जाती है। अगर ए और सी का कंपैरिजन मैं नॉर्मली करता हूं, अभी इस केस में देखेंगे तो ए और सी के कंपैरिजन का आंसर क्या निकल के आएगा, ए बड़ा या बराबर होगा किससे, सी से। तो ये तो कंफर्म है ए सी से बड़ा हो सकता है या फिर बराबर, बट कभी भी छोटा नहीं हो सकता, ठीक है, छोटा नहीं हो सकता। तो उस केस में इस सिचुएशन को क्या बोलेंगे दोस्तों, डेफिनेट फॉल्स बोल देंगे। अच्छा इसकी बात करें तो ये आपका क्या इक्वल्स टू आपका ए से लेकर सी के बीच में है ही नहीं, that mean इसको तो क्या बोलेंगे हम लोग, कैन not से के केस आपका प्रेजेंट कर सकते हैं, इनवैलिड हो जाता है। अब देखिए इस सिचुएशन के अंदर क्या हम लोग either-or की कंडीशन प्रेजेंट कर सकते हैं, नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? जब पहला वाला तो डेफिनेट फॉल्स हो गया ना, तो आंसर जो निकल के आएगा वो या तो बड़ा होगा ए या तो बराबर होगा सी के, जबकि छोटा तो कभी भी ए हो ही नहीं सकता। इस चक्कर में इस कंडीशन में आपका either-or नहीं लगेगा। तो तीसरा जो आंसर निकल के आ पाएगा दोस्तों, तो तीसरा आंसर क्या निकल के आएगा, नीदर नॉर, ना तो पहला सही है ना तो दूसरा सही है। तो आपने एक चीज देखा कि यहाँ पर ए सी ए सी यानी कि वेरिएबल मैच हो रहे हैं, आपने इसमें either-or लगा दिया। इसमें देखा वेरिएबल मैच हो रहे हैं बट केवल फर्स्ट वाला सही है, और इसमें अगर देखते हैं तो यहाँ पर देखेंगे तो आपका वेरिएबल तो सेम है बट फिर भी आपका either-or प्रेजेंट नहीं हो पाया। तो एक्चुअली देखा जाए तो इस सिचुएशन के अंदर, इन वाली सिचुएशन में और इस वाली सिचुएशन में ऐसा क्या है जिससे यहाँ तो either-or लग गया बट यहाँ पर either-or नहीं लग पाया। तो इसका मेन रीजन क्या था, देखिए ए से लेकर सी तक एरो तो गया था बट चूंकि सिंबल प्रेजेंट नहीं है इसलिए इस चीज को हम लोग इनवैलिड बोल रहे हैं, क्योंकि इसके बारे में कोई श्योर नहीं है। क्योंकि ये ए और सी के केस में देखो मैंने आपका कंबाइन किया था तो ए सी से बड़ा भी हो सकता है और बराबर भी हो सकता है, बट एग्जैक्टली ये वाला केस प्रेजेंट नहीं है इसलिए इसको हम इनवैलिड बोलते हैं और इस केस में हम either-or लगा देंगे, एरो गया था। जबकि इस केस में देखें सी से ए की तरफ एरो जब गया ही नहीं है तो ये चीज आपका इनवैलिड नहीं है। ये चीज क्या होती है दोस्तों, डेफिनेट फॉल्स होती है। तो डेफिनेट फॉल्स दे रखा है तो उस केस में आपने पहले ही बताया था कि either-or के केस में कोई भी कंक्लूजन इंडिविजुअली आपका परफेक्टली गलत या परफेक्टली ट्रू नहीं होना चाहिए, डाउटफुल होना चाहिए, आपका इनवैलिड होना चाहिए, then हम लोग उसके अंदर either-or लगा पाएंगे, अदरवाइज उसमें either-or नहीं लगा पाएंगे। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये जो मैंने क्लैरिफिकेशन दिया हुआ इस चीज से आपको थोड़ा सा आइडिया मिलेगा कि कब आपकी कंडीशन में either-or लगता है और कब नीदर नॉर लगता है और कब आपका ये फर्स्ट फॉलो या सेकंड फॉलो हो सकता है। तो मैं इस जल्दी ये बता देता हूं आपको पूरा रूल क्या है इस चीज का कि हम कब, अब इसके लिए मैंने कुछ कॉन्सेप्ट्स बना लिए तो उस कॉन्सेप्ट से पता एग्जैक्टली चल जाता, अपने को ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आपका सही क्यों हुआ है, मैंने फिर से बोला था एरो गया है पर चूंकि सिंबल नहीं है इसलिए क्या हो रहा है आपका इनवैलिड हो रहा है। क्लियर है? इस वाले केस में तो एरो गया ही नहीं है, जब गया ही नहीं है that means वो डेफिनेट फॉल्स है। और जब पहला कंक्लूजन डेफिनेट फॉल्स अगर हो जाता है या कोई भी कंक्लूजन डेफिनेट फॉल्स हो जाता है तो उस चीज में हम लोग either-or का केस प्रेजेंट नहीं करते हैं। क्लियर दोस्तों? तो आगे मैं चलता हूं और रूल आपको परफेक्टली समझा दे रहा हूं किस तरीके से चीजों को अप्लाई करते हैं। ठीक है, ये कुछ रूल्स मैंने आपके लिख दिए हैं। देखिए सबसे पहली जो कंडीशन दे रखी है उस कंडीशन में स्पेशली आपको फोकस करके बताया गया है कि दो आपके कंक्लूजन्स दे रखे रहते हैं। ठीक है, पहला केस दे रखा है both the conclusions should be individually invalid, मतलब डाउटफुल। आपको एक बात का पता होना चाहिए कि जो आपके कंक्लूजन्स होते हैं वो बेसिकली तीन प्रकार के होते हैं, एक, दो और तीन। मतलब एक तो डेफिनेट ट्रू, दूसरा होता है डेफिनेट फॉल्स और तीसरा होता है उसको बोल देते हैं दोस्तों डाउटफुल, या फिर इसको क्या कह सकते हैं, कांट से, जिसके बारे में आप श्योर नहीं हो, ठीक है। अच्छा, तो अब देखिए उस वाले केस में देखते हैं तो आपके कंडीशन क्या थी, उसमें हम लोगों ने देखा था, मैं ऊपर एक बार लिख के बता दे रहा हूँ, यहाँ पर देखा तो ये वाला जो केस है और ये वाला केस है दोनों इनवैलिड निकल के आए थे, तो यानी कि कंडीशन नंबर फर्स्ट क्या हो रही है आपकी दोस्तों, बिल्कुल परफेक्ट हो रही है, ठीक है। अब नीचे चलते हैं। अब दूसरा केस जो कह रखा है, दूसरा कह रखा है वेरिएबल और element should be same in both the conclusions, मतलब दोनों कंक्लूजन में जो वेरिएबल दे रखे ए और सी, तो इसमें भी ए और सी ही होना चाहिए, दोनों में वेरिएबल आपके सेम होने चाहिए, दूसरी कंडीशन है। अब तीसरी कंडीशन क्या है उसको ध्यान से समझना है, क्लियर। तो तीसरी कंडीशन में एक बार मैं फिर से इन चीजों को लिख ले रहा हूँ, ठीक है। तो यही वाला एग्जाम्पल मैं जस्ट लेके चलूंगा, उससे आपको क्लैरिटी आराम से हो जाएगी। तो मैं एक बार लिख ले रहा हूँ यहाँ पर, देखिए कंडीशन क्या है आपका, लिखा हुआ था A is greater equal B greater equal C and greater D, और कंक्लूजन दे रखा था आपका कि ए is greater सी और दूसरा कंक्लूजन था ए is equal सी। अच्छा, दूसरा जो केस, ये वाला जो केस है इसको भी मैं एक बार लिख ले रहा हूँ, ठीक है। इस केस में देखेंगे तो यहाँ पर कंडीशन क्या थी, सी is greater ए और दूसरा केस बन गया C is equals to A, ठीक है। अब इनको समझ लेते हैं यहाँ पर हम लोग एग्जैक्टली किस तरीके से अप्रोच में चीजें लेके आ पाएंगे। तो मैं एक बार ऊपर कर लेता हूँ इसको, ठीक है। अब थोड़ा पहला केस आपका समझ में आएगा। तो देखो ये दो कंडीशन जब सही हो चुकी हैं, है ना, उसके बाद में ये वाली कंडीशन हमें और चेक करनी पड़ेगी, और जब ये वाली कंडीशन फॉलो हो जाती है तो उस केस में हम either-or कंडीशन लगा सकते हैं। तब देखिए एक बार, पहले केस में ए से सी तक एरो गया था, ए से बी और बी से सी, हाँ एरो गया। इस वाले केस में देखेंगे तो आपका एरो सी तक पहुंच गया, पर चूंकि सिंबल वहां प्रेजेंट नहीं इसलिए इसको क्या बोल रहे हैं दोस्तों हम लोग, इसको बोल रहे हैं इनवैलिड, क्लियर। अच्छा, इस केस की बात करें ए और सी के बीच में इक्वल है तो इक्वल तो तब सही होता है आपका जब सारे सिंबल इक्वल होने चाहिए, तो ये आपका ये भी कैसा बन जाता है दोस्तों, इनवैलिड बन जाएगा। तो आपका पहला वाला जो रूल था वो परफेक्ट हो गया। अच्छा, दूसरे केस में दोनों में वेरिएबल सेम हो रहे हैं, ए सी ए सी परफेक्ट हो रहा है। अब तीसरा केस ध्यान से समझ लीजिए, तीसरे केस में क्या केस है आपका, देखो यहां पर लिखा हुआ केस वन और ये है केस टू। यहाँ पर टू सिंबल्स का केस है, यहाँ पर थ्री सिंबल का। तो अभी हम लोग टू सिंबल की बात करें, टू सिंबल का बेसिकली मतलब क्या है, इस कंक्लूजन में एक सिंबल ये दे रखा है और इस कंक्लूजन में एक सिंबल ये, तो एक और एक दो, इसलिए आपके दो सिंबल वाला केस है। तो अब दो सिंबल में कॉम्बिनेशन क्या क्या बन गया, इसमें कॉम्बिनेशन बन गया दोस्तों, एक तो ये वाला बन सकता है और एक ये वाला बन सकता है, और दूसरे एक और केस में देखें तो इसका उल्टा भी बन सकता है आपका। अगर मान के चलो इस पूरे सवाल को उल्टा कर देता हूं तो आपके कहीं ना कहीं आपका ये वाली और ये वाली चीज भी प्रेजेंट हो सकती है। तो मेरी कहानी ये है कि अगर ये वाला और ये वाला कॉम्बिनेशन है ग्रेटर देन, तो ग्रेटर देन वाला जो सिंबल है उसका एरो डेस्टिनेशन तक जाना चाहिए। पहले तो कंडीशन आपके दोनों इनवैलिड होंगे, इनवैलिड के बाद में क्या होना चाहिए आपका, यहाँ पर वेरिएबल सेम होना चाहिए। और ये चेक कर लो कि एरो आपका डेस्टिनेशन तक पहुंच पाया था। भाई इनवैलिड तभी तो होगा जब वो सिंबल प्रेजेंट नहीं होगा, उसके लिए इनवैलिड है। अब इनवैलिड हम चेक तो तब कर पाए जब आपका एरो पहुंचेगा, तो एरो जाना चाहिए। तो फाइनली कंक्लूजन क्या निकल के आ रहा है, अगर आपका in this case if the arrow of greater और लेस, मतलब ग्रेटर ये वाला हो गया और जो ये वाला जो लेस है वो आपका यहाँ पर आ गया, arrow of greater or less reaches till the destination, then the answer will be either first or second। तो देखिए इस केस में सारी कंडीशन हो रही हैं, आपका दोनों कंक्लूजन इनवैलिड भी हैं, वेरिएबल भी सेम है और आपके देखिए इसका एरो से डेस्टिनेशन तक पहुंचा भी था। तो इस कंडीशन में हम लोगों ने क्या लगा दिया दोस्तों, इधर और का केस लगा लिया। इसको चेक कर लेते हैं, तो इसमें देखिए सी से ए तक एरो जा रहा है क्या, सी से ए तक एरो नहीं गया, यहां पर देखा तो एरो नहीं पहुंचा। जब एरो नहीं पहुंचा तो हम इस चीज को क्या बोलेंगे, डेफिनेट फॉल्स बोल रहे हैं। दोस्तों याद रखेंगे ये इनवैलिड नहीं है, क्लियर, क्योंकि मैंने आपको समझाया था सी और ए के बीच में जो एग्जैक्टली कंडीशन क्या निकल के आएगी, सी is greater और सी, मतलब sorry A is greater equal C बनेगा, मतलब जो ए है सी से या तो बड़ा होगा या तो वो बराबर होगा, बट कभी भी छोटा नहीं हो सकता ए। तो ए कभी छोटा नहीं हो सकता, तो ये सिचुएशन तो डेफिनेट फॉल्स है, ये कंडीशन आपकी दोस्तों इनवैलिड नहीं है, क्लियर। जबकि हमें क्या पता करना था, इनवैलिड कंडीशन मतलब डाउटफुल पता करनी थी। अच्छा ये वाला जो इक्वल वाला होता है ये तो हमेशा ही क्या रहता है आपका, ये तो इनवैलिड ही रहता है। तो इस केस में बताइए क्या अब यहाँ पर आप either-or लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते, क्योंकि हमारा यहाँ पर केस में एरो पहुंचा ही नहीं है। क्योंकि जबकि यहाँ पर दे रखा एरो आपका पहुंचना चाहिए डेस्टिनेशन तक, जबकि यहाँ पर सी से ए तक एरो पहुंच ही नहीं पाया। इस वजह से इस कंडीशन को हम लोग तो ये भी गलत हो गया और ये भी गलत हो गया। Then इस कंडीशन को either-or ना बोल के इसको क्या बोला जाता है दोस्तों, नीदर नॉर के केस में इसको काउंट किया जाएगा। तो एरो एक ऐसा कॉन्सेप्ट बन गया जिससे दोस्तों आप इसको इजीली आप समझा सकते हो या खुद समझ सकते हो चीजें किस तरीके से अप्रोच में ली जाती हैं, क्लियर। अब देखो इसी के साथ साथ एक एग्जांपल मैंने यहाँ पर भी दिया हुआ, तो इसको भी मैं समझा दे रहा हूँ हाथों हाथ।
देखो इसका जो केस है आपका, ये केस आपका कह रहा है क्यू से टी की ओर जाना है अपने को। चेक करें क्यू से टी, तो क्यू से आर जा रहे हो, आर से एस भी जा सकते हैं और एस से टी भी जा सकते हैं, तो एरो तो गया, मतलब यहाँ पर कंडीशन क्या हो रही है, एरो तो गया, मतलब कंडीशन नंबर थर्ड क्या हो रहा है, बिल्कुल परफेक्ट है। अब देखो सिंबल की बात, तो अब एरो जब पहुंच गया तो आपका यही सिंबल उस चेन के अंदर होना चाहिए। क्या ये सिंबल वहां प्रेजेंट है? नहीं। इस चक्कर में इस चीज को क्या बोल रहे हैं दोस्तों हम लोग, इनवैलिड के नाम से जाने। और इसके केस में देखें इक्वल का केस है, तो इक्वल वाला केस तब सही होता है जब आपके सारे केस इक्वल होने चाहिए, जबकि ये वाला इक्वल नहीं है, ये इक्वल नहीं है, ये इक्वल है, ये इक्वल नहीं है। यहाँ पर अगर कुछ लोग समझेंगे ये लाइन दे रखी है तो ये इक्वल के केस में दे रखी है, बट ये सिंबल को आप इक्वल तो नहीं बोल सकते, इसको ग्रेटर और इक्वल बोलते हैं, जबकि ये सिर्फ इक्वल है। इसलिए ये भी कंडीशन क्या बन जाती है आपके इनवैलिड, क्योंकि इसके बारे में भी आप प्रॉपर श्योर नहीं हो। आप कंडीशन चेक कर लेते हैं एक बार, दोनों कंक्लूजन इनवैलिड भी हैं। दूसरे केस में आपके क्यू टी यहाँ पर भी है, क्यू टी यहाँ पर वेरिएबल भी सेम है, सेम हो गए और आपका एरो भी पहुंच गया। और जब एरो पहुंच जाता है इस केस में, यानी कहने का मतलब जब आपके डबल सिंबल वाला केस हो, टू सिंबल वाला केस हो, टू सिंबल फिर से याद कर लीजिए, देखो यहाँ पर क्यू ग्रेटर टी रखा है और क्यू इक्वल्स टी, तो अब देखा जाए तो इन दोनों कंक्लूजन में मिलाकर टोटल सिंबल कितने हैं, एक तो ग्रेटर है दूसरा इक्वल है, मतलब यहाँ पर टू सिंबल वाला केस है, यहाँ पर टू सिंबल वाला केस प्रेजेंट हो जाएगा। क्लियर। अब देखिए तो ये वाला जो केस था इसको क्या बोलते थे, टू सिंबल, तो यानी यहाँ पर देखेंगे तो अभी केस में आइदर और प्रेजेंट हो जाता है, तो यहाँ पर क्या लगेगा, आइदर फर्स्ट और सेकंड। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये अप्रोच आपको परफेक्टली समझ में आ गई है। यानी कि मैं एक बार लिख दे रहा हूँ अलग से। सबसे पहला रूल क्या होता है, बोथ कंक्लूजन्स क्या होने चाहिए आपके दोस्तों, इनवैलिड होने चाहिए। दूसरे केस में दोस्तों क्या होता है कि जो आपके वेरिएबल होते हैं वो दोनों कंक्लूजन में क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। और तीसरे में अगर केस फर्स्ट प्रेजेंट हो रहा है, यानी केस फर्स्ट प्रेजेंट हो रहा है टू सिंबल वाला, टू सिंबल वाला, तो उस केस में ग्रेटर होगा या इक्वल होगा, है ना, या तो एक पेयर तो ये बन सकता है और दूसरा पेयर आपका टू सिंबल में ये बन सकता है। तो अगर इस वाले केस की अगर मैं बात करूंगा तो इस केस में आपके ग्रेटर का, इस वाले केस में लेस का एरो, एरो आपके डेस्टिनेशन तक पहुंचना चाहिए, एरो आपका डेस्टिनेशन तक पहुंच जाता है तब इस केस में आपका either-or लग जाएगा और इस केस में भी either-or लग जाएगा आपका। ठीक है, तो ये इस अप्रोच से हम लोग पहचान सकते हैं इंडिविजुअली किस तरीके से आप either-or का केस अप्लाई कर पाओगे। अच्छा, दूसरे केस में चलते हैं जब आपके सिंबल तीन प्रेजेंट हो। दो दोस्तों तीन सिंबल का यहाँ मतलब क्या है, देखो तीन सिंबल का जो मतलब है वो मैं आपको समझा दे रहा हूँ। देखिए तीन सिंबल का मतलब है कि मैं एक स्टेटमेंट लिया, ठीक है, मैंने बोला कि ए इज ग्रेटर बी और लेस देन सी। अब मैंने एक कंक्लूजन लिया हुआ है कि ए इज ग्रेटर सी और दूसरा ले रखा है ए इज लेस देन और इक्वल सी। तो इस वाले केस में अगर बात करूंगा तो सिंबल ये ही अकेला प्रेजेंट हो रहा है और इसमें क्या हो रहा है आपका, एक तो ये प्रेजेंट हो रहा है और साथ के साथ आपका ये इक्वल भी प्रेजेंट हो रहा है, ठीक है। तो देखो पिछले वाले में एक और दो सिंबल थे, यहाँ पर देखा एक ये सिंबल है, एक ये सिंबल है, जबकि यहाँ पर देखा तो एक सिंबल ये हो गया, एक सिंबल ये हो गया और एक सिंबल ये, मतलब तीन सिंबल आ गए, एक दो और तीन। मतलब इन दोनों कंक्लूजन को मिला दें तो आपका एक तो ग्रेटर भी दे रखा है, इसमें लेस भी दे रखा है, देन आपका यहाँ पर इक्वल भी दे रखा है, मतलब तीनों सिंबल प्रेजेंट हो गए। जब तीनों सिंबल प्रेजेंट हो जाते हैं तो केस अपने को ये तीस, सेकंड केस अपने को यूज करना है। अब देख लेते हैं इसका फंडा क्या होता है। इसका फंडा दोस्तों ये रहता है कि सपोज करिए ए से लेकर सी तक जाना है अपने को, तो ए से सी तक एरो जाएगा, तो ए से लेकर बी तक गए और बी से सी, क्या बी से सी तक आप जा सकते हो? नहीं, क्योंकि देखो यहाँ पर एक ही साइड में गेट खुला हुआ है और इसमें सी की साइड में गेट खुला हुआ है, तो ये दोनों सिंबल कहीं ना कहीं क्या हो गए, दोनों अपोजिट हो चुके हैं। तो इस केस में एक कंडीशन मैं आपको बता दे रहा हूं कि व्हेन के symbols between source and destinations are opposite, then result क्या आएगा, नो रिलेशन, तब कोई रिलेशन प्रेजेंट नहीं होगा। यानी अगर ए और सी आपके सोर्स और डेस्टिनेशन है और कहीं भी आपके रास्ते में दो सिंबल अपोजिट प्रेजेंट हो जाएं, देन उन सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच में कोई भी आपका रिलेशन प्रेजेंट नहीं हो पाएगा। तो देखा इस वाले केस में, पहले केस में जो आपका एरो था वो नहीं जा पाया। अच्छा, दूसरे केस में देखा जाए सी से ए, क्या सी से ए तक एरो लेके जा सकते हैं? सी से बी तक जा सकते हैं, बी से ए नहीं जा सकते, मतलब एरो तो है वो आपका यहाँ पर भी नहीं पहुंच पाया। तो इसका देखो बेसिक फंडामेंटल होता क्या एक्चुअली कि जब आपका कोई भी रिलेशन नहीं है तो उन सभी में से कोई ना कोई एक रिलेशन जरूर प्रेजेंट होगा। जैसे दुनिया में कंपेयर करने के बस यही तो सिंबल होते हैं आपके तीन। सपोज करिए कि यहाँ पर एक बंदा खड़ा हुआ है अमित और यहाँ पर लिखा हुआ है सुमित।
अब मैं शॉर्ट में ले लूंगा, यहाँ पर अमित है, यहाँ पर सुमित है, यहाँ पर अमित, यहाँ पर सुमित। अब कोई मुझसे पूछता है कि भैया अमित और सुमित की एज का कंपैरिजन करना है, अब मैं उन दोनों को जानता ही नहीं कौन अमित है कौन सुमित है, तो मैं क्या कह सकता हूँ, अमित सुमित से या तो बड़ा होगा या तो छोटा हो सकता है या तो बराबर हो सकता है। जब मैं उनको जानता ही नहीं हूं तो उस केस में कोई रिलेशन में बता ही नहीं सकता कि कौन छोटा कौन बराबर कौन बड़ा है, आपका कुछ नहीं कह सकते। बट इन तीनों केस के अंदर भी कहीं ना कहीं मैं क्या लगा सकता हूं, ईदर और का केस प्रेजेंट कर सकता हूं। कैसे? मैंने बोला कि ये वाली कंडीशन में कि अमित सुमित से बड़ा होगा, अमित सुमित से बड़ा होगा नहीं तो छोटा या फिर बराबर होगा। अब देखो ये दोनों सिंबल अगर मिक्स कर दिए जाएं तो यहां से मैं क्या दे सकता हूं, ये चीज लिख सकता हूं, है ना, और यहां से क्या प्रेजेंट है, ए is greater S, मतलब अगर ये वाला सही है तो ये गलत हो जाएगा। अब अगर ये सही नहीं है तो इन दोनों में से कोई सा एक सही हो जाएगा, मतलब अमित सुमित से बड़ा होगा अगर है तब तो ठीक है, अगर अमित सुमित से बड़ा नहीं है तो क्या हो सकता है, बड़ा नहीं है ना तो क्या हो सकता है, या तो वो छोटा होगा या तो वो बराबर होगा। मतलब ये वाली कंडीशन अगर गलत होती है तो इनमें से कोई सा एक सही हो जाता है, और अगर ये सही है तो ये पूरा ही केस क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो कहीं ना कहीं अगर ये पर्टिकुलर की बात करें तो इस केस में ये पर्टिकुलर अगर सही नहीं है तो इन दोनों में से एक सही हो जाता है। इस चक्कर में इन दोनों में हम क्या लगा सकते हैं, ईदर और की कंडीशन भी प्रेजेंट कर सकते हैं। बट एरो की बात क्या आई, एरो की बात ये आ रही है कि जब आपके दो अपोजिट सिंबल मिल जाते हैं तो उस केस में एरो सोर्स से डेस्टिनेशन तक पहुंच ही नहीं पाता। तो जब पहुंच ही नहीं पाएगा that means क्या है आपका, वो गलत ही है आपका। तो इस केस में आप देख लो कि जब एरो आपका नहीं पहुंच पा रहा है और तीन सिंबल अगर दे रखे हैं, तीन सिंबल दे रखे हैं और दोनों कंक्लूजन में एरो अगर नहीं पहुंच पाता, then we can say कि आइदर फर्स्ट और सेकंड। ठीक है, तो इस कंडीशन में मान के चलिए मैं एक और केस लेके चल सकता हूं। मान लीजिए मैंने ये वाले केस एक डी और बढ़ा लिया यहाँ पर। अब मैं लेके चल रहा हूं यहां पर कि बी ग्रेटर डी और बी लेस इक्वल डी। अब ये कंडीशन है आपकी। अब इस केस में देखते हैं तो बी से लेकर डी तक जाना है, तो बी से सी आगे जा ही नहीं सकते हम लोग, बी से सी नहीं पहुंच पाते, मतलब यहां पर एरो नहीं गया, यहां पर एरो नहीं गया, मतलब ये गलत हो रहा है। तो ये जब गलत है ना तो कहीं ना कहीं वैल्यू इन दोनों में से परफेक्ट हो जाती है। इन दोनों में से कोई भी एक या, या तो बड़ा या छोटा या फिर बराबर में से एक कंडीशन आपकी परफेक्ट हो जाएगी। डी से बी का एरो चेक कर लेते हैं, डी से सी और सी से बी, हाँ एरो तो चला गया, एरो तो चला गया, बट चूंकि ये सिंबल वहां पर प्रेजेंट नहीं है, इक्वल सिंबल आपका ब्रेक हो गया, इस वजह से ये चीज क्या बन गई दोस्तों आपकी इनवैलिड बन चुकी है।
क्योंकि अगर मैं बी और डी का कंपेयर करता हूं तो बी और डी के केस में यहां जो रिलेशन निकल के आएगा वो रिलेशन तो ये निकल के आएगा, क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ा सिंबल यही है आपका, तो इस केस में ये केस निकल के आ रहा है। तो यहाँ पर कंडीशन देखें तो वो ये वाला सिंबल इसमें तो है ही नहीं, तो ये वाली चीज आपका इनवैलिड नहीं है। ये चीज क्या निकल के आ रहा है दोस्तों, डेफिनेट फॉल्स निकल के आ रहा है। तो जब ये जब गलत हो चुका है तो जाहिर सी बात है जब ये परफेक्टली गलत हो गया तो आंसर में इसमें से कोई ना कोई एक जरूर सही होना ही है, इसलिए या तो ये सही सही होगा। तो अब इस केस में देखें तो ये वाली कंडीशन क्या हो रही है, यहाँ पर हम लोग Either-or का केस प्रेजेंट नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे? क्योंकि कंडीशन क्या होती है कि दोनों केस में आपका यानी कंक्लूजन फर्स्ट में कंक्लूजन सेकंड में एरो कंप्लीटली नहीं जाना चाहिए। तो ये दोस्तों क्या बन गया, एक परफेक्टली रूल बन गया जिससे Either-or को पहचानना टू सिंबल्स में और थ्री सिंबल्स में बड़ा ही आसान हो गया। तो एक बार देख लेते हैं हम लोग। तो अब देखो कॉम्बिनेशंस क्या-क्या बन सकते हैं। अब इस केस में देखा तो कॉम्बिनेशन आपका ये वाला और इसके साथ बन रहा है, तो वो सिंबल आपका ये दे रखे हैं दोनों। तो अब एक सिंबल ये दे रखा है, एक ये हो गया, एक ये हो गया, ऐसे एक यहाँ पर उल्टा कर दिया, एक ये वाले केस कर दिए, तो ये दो तरीके के कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर कंडीशन क्या थी, दो सिंबल जब थे तो आपका एरो जाना चाहिए, जबकि यहाँ पर जब तीन सिंबल प्रेजेंट हो जाते तो दोस्तों ध्यान रखेंगे किसी भी कंक्लूजन का एरो डेस्टिनेशन तक नहीं जाना चाहिए। ये स्पेसिफिक कंडीशन बन गई। अब देखो इस वाले केस में देखा था तो देखो दोनों के अंदर एरो नहीं गया था, और देखो यहाँ पर दोनों में क्या लगा था, Either-or लगाया गया था। जबकि इस वाली कंडीशन में अगर देख लेते हो तो यहाँ पर इसका एरो तो नहीं गया बट इसका एरो चला गया, तो किसी भी एक का एरो अगर पहुंच जाता दैट उस केस में Either-or की कंडीशन हम नहीं लगा पाएंगे। तो इस केस में देखो ये भी सही नहीं है बट ये डेफिनेट फॉल्स है, मतलब इसमें क्या लग जाता है दोस्तों, नीदर नॉर का केस प्रेजेंट हो जाएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये आप जब प्रैक्टिस करोगे चीज़ों की तो आप अच्छे से समझ जाओगे। बट ये जो एरो वाला कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूं वो केवल बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है और ये तब काम आ जाता है कब, जब आपके जो डिसजॉइंट वाले जो स्टेटमेंट्स दे रखे रहते हैं उस केस में। ठीक है, तो इसको पढ़ लेते हैं एक बार। तो यहाँ पर आपका एरो नहीं जाना चाहिए। तो नोट कह रहा है कि if the arrow of both conclusions get break not continue, मतलब कंटिन्यू नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो उस केस में क्या बोलेंगे, Either-or हम लोग लगा सकते हैं, अदरवाइज क्या बन जाता है दोस्तों आपका नीदर नॉर का केस प्रेजेंट हो जाता है। तो दोस्तों सेकंड वाले केस की कंडीशन क्या निकल के आ रही है, एक बार मैं दोनों केस लिख दे रहा हूं। एक्चुअल कंडीशन क्या थी, सबसे पहले तो क्या होना चाहिए आपका, दोनों कंक्लूजन आपके इनवैलिड होने चाहिए। दोनों कंक्लूजन क्या होना चाहिए दोस्तों, इनवैलिड। दूसरी कंडीशन क्या कह रहा है, जो आपके वेरिएबल होते हैं वो क्या होना चाहिए, दोनों के अंदर आपका सेम होना चाहिए। और तीसरे केस में केस फर्स्ट की कंडीशन देखें तो अगर ये वाला कॉम्बिनेशन हो कंक्लूजन में, एक कंक्लूजन में ग्रेटर और दूसरे कंक्लूजन में इक्वल होना चाहिए, और एक के केस में आपका ये प्रेजेंट होगा और आपका इक्वल प्रेजेंट होगा, तो दोनों के दोनों केस में देखें तो ग्रेटर का इसको ले लिया और ये वाला इक्वल ले लिया, तो दोनों केस का एरो जो होता है वो डेस्टिनेशन तक जाना चाहिए। अब केस थर्ड की बात कर लेते हैं, केस सेकंड, सॉरी तीसरे पॉइंट का केस जो है सेकंड की बात कर लेते हैं, तो उसमें कॉम्बिनेशन लेस देन ले लिया, उसके साथ में ग्रेटर और इक्वल ले लिया, या फिर क्या बन सकता है दोस्तों, इसका उल्टा बन सकता है, कुछ इस तरीके से बन सकता है ये, ठीक है, ये कॉमा लगा हुआ है। तो इस केस में देखा जाए तो इन दोनों में ही दोनों कंक्लूजन का एरो डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंचना चाहिए। इसमें एरो दो पहुंचना चाहिए, इसमें एरो अगर नहीं पहुंचेगा then we can say either first और second, otherwise we can say क्या, नाइदर फर्स्ट नॉर सेकंड। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इसको थोड़ा सा आप सोचेंगे और फर्स्ट क्लास मेथड है आपका जिसके केस में आप चीज़ों को आसानी से अप्रोच में लेके आ सकते हो। तो इसके कुछ क्वेश्चंस की मैं आपको प्रैक्टिस करा देता हूं जिससे आपको चीज़ें और आसान लगेंगी। ठीक है दोस्तों, तो अब मैं चलता हूँ थोड़ा सा इसके प्रैक्टिस करा देता हूँ आपको क्वेश्चंस की। देखो ये क्वेश्चन दे रखे हैं, अब इसमें लगा के देख लेते हैं कंडीशन क्या है। देखो ठीक है, देखो पहला केस क्या दे रखा है आपका, पहला कंक्लूजन है ए से सी तक जाना है। चेक करो ए से सी तक जा सकते हैं कि नहीं, ए से बी तक गए और बी से हम लोग सी तक गए, जा सकते हैं। एरो तो गया, एरो गया इस केस में, अच्छा एरो तो गया, बट क्या ये सिंबल आपका यहाँ पर प्रेजेंट है? यहाँ तो ग्रेटर इक्वल, ग्रेटर इक्वल, जब हमें तो सिर्फ ग्रेटर चाहिए, तो जब बोला भी गया था फर्स्ट नंबर रूल के अंदर आपका ग्रेटर और इक्वल अगर होता है तो कंडीशन ये थी, पिछली क्लास में मैंने इसको बताया था, तो यहाँ पर ये सिंबल एटलीस्ट वंस प्रेजेंट होना चाहिए उस पर्टिकुलर होल पाथ के अंदर। ठीक है, यानी सोर्स से डेस्टिनेशन तक ये सिंबल आपका एक बार कम से कम होना चाहिए, तब तो सही होता, अदरवाइज क्या हो जाता है ये इनवैलिड। तो ये चीज आपकी परफेक्टली क्या बन रही दोस्तों, इनवैलिड बन गई। अच्छा इस केस में देखें तो इक्वल का केस मैंने बताया था, उस होल पाथ के अंदर सारे सिंबल सिर्फ इक्वल होने चाहिए, इक्वल नहीं है तो ये भी चीज क्या बन गया, इनवैलिड। तो रूल नंबर फर्स्ट कह रहा था इनवैलिड वाला, वो सही हो रहा है। दूसरा केस वेरिएबल चेक कर लेते, ए सी, ए सी यानी वेरिएबल भी ठीक है। और तीसरी कंडीशन में केस कौन सा इस्तेमाल हो रहा है, टू सिंबल वाला, थ्री सिंबल वाला। तो देखो यहाँ पर एक सिंबल है और यहाँ पर एक सिंबल है, मतलब टोटल टू सिंबल वाला केस फर्स्ट अप्लाई हो रहा है, जिसमें देखा था कि ग्रेटर और इक्वल वाले केस में या फिर लेस और इक्वल वाले केस में एरो जाना चाहिए।
तो ग्रेटर का एरो गया है ना, तो ग्रेटर का एरो गया था, इस चक्कर में यहाँ पर क्या लगा सकते हैं हम लोग, ईदर और की कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और एक्चुअल में देखा भी जाए, अगर देखो यहाँ से ए हम देखें तो ए और सी के बीच में एक्चुअल रिलेशन क्या निकल के आ रहा है, कुछ इस तरीके से। बट इसको इसको जब मिला देंगे तभी तो ये बनेगा, इंडिविजुअली ना तो सही है ना तो गलत है, दोनों क्या बन के आ रहे हैं आपके डाउटफुल यानी कि इनवैलिड निकल के आ रहे हैं। इस वजह से आपका यहाँ पर दोनों में क्या लगेगा, ईदर और लग जाता है। तो देखा दोस्तों किस तरीके से आसानी से हम चीज़ों को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों के अंदर एरो जाना चाहिए, तो एरो अपना चला गया है और दोनों कंक्लूजन इनवैलिड भी हैं और ए और सी आपके कैसे हो गए, ये परफेक्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो ये अप्रोच मैंने आपको सबसे पहले शुरुआत में ही आपको इस चैप्टर में, इस क्लास में बता दी थी आपको कि किस तरीके से आपका एरो चेक करना होता है, किस तरीके से आपकी कंडीशन अप्लाई करनी होती है। दूसरा केस देख लेते हैं, ए से सी तक जाना है दोस्तों, ए से हम लोग बी तक गए और बी से सी तक जाना था, क्या बी से सी तक जा पाओगे? नहीं जा पाओगे ना, क्योंकि यहाँ पर रास्ता बंद हो गया और दोनों सिंबल क्या हो गए, अपोजिट हो गए। जब दोनों सिंबल अपोजिट होते हैं तो कंडीशन क्या बताई थी, सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच में आपका कोई भी रिलेशन प्रेजेंट नहीं होगा। तो उस केस में ना तो ग्रेटर पता लगा सकते, ना तो लेस पता लगा सकते, ना तो इक्वल पता लगा सकते। तो देखो इस वाले केस में जो एरो था वो नहीं गया ना। अच्छा इसमें चेक कर लेते, सी से ए का जाके देख लो, सी से बी तक गए, बी से ए तक जा नहीं सकते, तो एरो जो था वो आपका यहाँ पर भी नहीं पहुंचा है, तो दोनों के अंदर एरो नहीं पहुंचा। तो उस केस में मैंने पहले ही बताया था कि जब एरो नहीं पहुंचता तो बताइए ये कौन सा केस प्रेजेंट हुआ है, तीन सिंबल वाला है, दो सिंबल वाला? दोस्तों ये आपका तीन सिंबल वाला केस है, क्योंकि यहाँ पर ग्रेटर देन भी है, यहाँ पर लेस देन भी है, देन आपका इक्वल भी है। तो अगर ये वाली कंडीशन क्या हो रही है आपकी, डेफिनेट फॉल्स हो रही है। अब ये कंडीशन अगर आपकी फॉल्स हो रही है, सॉरी है ना, तो इस केस में हम लोग डेफिनेट फॉल्स हो रही नहीं, डेफिनेट फॉल्स नहीं बोल सकते, ये इनवैलिड बनेगा क्योंकि डाउटफुल कंडीशन है, क्योंकि यहाँ पर क्या कह रहा है कि इनवैलिड इसलिए बन जाएगा क्योंकि ए और सी के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं आ रहा, ठीक है। तो यहाँ पर एरो नहीं पहुंचा, यहाँ पर एरो नहीं पहुंचा, तो देखो कंडीशन नंबर फर्स्ट, तो देखो ये भी नहीं कह सकते, ये भी नहीं कह सकते, मतलब दोनों केस आपके इनवैलिड है, मतलब सही हो गया पहला रूल। दूसरा रूल आपके वेरिएबल की कंडीशन थे ए सी ए सी, वो भी सही है। और तीसरे रूल के अंदर यहाँ पर जो केस अप्लाई हो रहा है वो केस नंबर टू अप्लाई हो रहा है थ्री सिंबल वाला। और थ्री सिंबल में आपको बताया गया था कि अगर इसके साथ में ये वाली अप्रोच हो और इसके साथ में अगर ये वाले सिंबल हो तो दोनों का एरो जाना नहीं चाहिए। तो एरो कहाँ गया है, इसका भी एरो नहीं गया, इसका भी एरो नहीं गया, और जब एरो नहीं जाता तीन सिंबल में उस केस में ईदर और का केस आप अप्लाई कर सकते हो।
इस वाले केस में चेक कर लेते हैं, ए से एफ तक जाना है तो ए से बी, बी से सी, क्या बी से सी जा पाओगे? नहीं, एरो नहीं गया, इसलिए इनवैलिड हो गया ये, क्योंकि बोला ना यहाँ पर देखो आपके ए और सी के बीच में ही आपके अपोजिट सिंबल आ गए तो आगे तो जाएगा कैसे आपका, तो जब सिंबल ही अपोजिट है तो आपका कुछ भी पता ही नहीं आपका, तो ये हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, मतलब ये चीज़ क्या बन गई आपकी, इनवैलिड बन गई। अब एफ से ए की ओर जाके देख लेते तो एफ से ई तक गए और ई से डी जा ही नहीं सकते हम, ई से डी नहीं जा सकते तो ए तक कैसे पहुंचोगे, तो इसका मतलब ये भी देखा है तो एरो यहाँ पर भी ट्रांसफर नहीं हो पाया, एरो तो इधर भी नहीं गया, एरो इधर भी नहीं गया। और देखा जाए कि ये वाले केस में देखा जब आपका हमें कुछ पता ही नहीं, जब अपोजिट सिंबल हो जाते हैं तो कोई रिलेशन प्रेजेंट होता नहीं है, और जब कोई रिलेशन प्रेजेंट नहीं होता तो सारे कंक्लूजन क्या बन जाते हैं आपके, इनवैलिड बन जाते हैं। रूल नंबर फर्स्ट का इनवैलिड वाला केस सही है, दूसरे केस में वेरिएबल्स से आपके वो भी सेम है, और तीसरे केस में यहाँ पर केस कौन सा प्रेजेंट हो, case number second three symbol वाला। तो थ्री सिंबल वाले केस में बोला गया था दोनों कंक्लूजन का एरो नहीं जाना चाहिए, और यहाँ पर देखा तो दोनों सिंबल का दोनों कंक्लूजन का एरो डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंच पाया था, इस वजह से यहाँ पर क्या लग जाएगा दोस्तों, either-or का केस प्रेजेंट हो जाता है। इसमें देख लेते हैं वाई से यू तक जाना है, वाई से यू तक, वाई कहाँ है दोस्तों, ये वाला है, वाई से यू तक जाना। अब यू आपका इस साइड में, तो इस चेन में और इस चेन में वी वाला केस कॉमन है, तो एक्स के थ्रू जाने का कोई मतलब नहीं है। तो वाई से हमें जाना है तो वाई से इधर चले गए हम लोग, वाई से we, but क्या जा सकते हैं हम लोग? नहीं जा सकते। अगर वाई से एक्स तक जाते हैं तो एक्स तो इधर है ही नहीं, तो कॉमन जब एक्स है ही नहीं तो उस साइड में जाने, तो एक्स को लेने से कोई मतलब, तो हमें मजबूरन वी वाला केस लेना पड़ेगा। बट वाई से लेकर वी की ओर हम ट्रांसफर हो नहीं पा रहे क्योंकि सिंबल क्या हो रहा है दोस्तों, उल्टा हो गया, यहाँ पर एरो नहीं जा पाया। इस वाले केस में यू से वाई की ओर जाना है अब, है ना, तो यू से वाई, अब देखो यू से वाई तक, यू वाला इस वाले केस में और वाई इस वाले केस में आ गया, कॉमा से अलग है आपका, तो यहाँ से हमें वी की ओर जाना है, फिर वी से हम आते तो यहाँ से हम जा ही नहीं पा रहे क्योंकि यहाँ पर क्लोज से ओपन साइड में नहीं जाना होता है, हमें कहाँ जाना होता है, ओपन से क्लोज साइड की ओर जाना होता है, ठीक है। तो हम नहीं जा पाए, तो एरो देखो आपका दोस्तों इधर भी नहीं गया, जब एरो पहुंचा ही नहीं है और देखो अपोजिट सिंबल प्रेजेंट हो रहे हैं, अब अपोजिट कैसे फील करोगे समझ लेना, मैं आपको इसका एक स्टेटमेंट को ज्वाइंट करके दिखा देता हूँ एक बार। देखो यहाँ पर कंडीशन क्या, अगर मैं ये वाला केस लिख ले रहा हूँ, ठीक है, या फिर ये वाला लिख देते हैं कि W less equals to T equals to U less equal V। अब देखो यहाँ पर जो v right में दे रखा है दैट में ये कंडीशन पलट जाएगी, तो देखो यहाँ पर क्या जो v है y से कैसा है, v y से बड़ा है, मतलब कंडीशन ये वाली आ जाएगी और y और उसके बाद में आपका x है। अब एक चीज देख लो यहाँ से, आप अगर कंडीशन आप अप्लाई करके देखोगे भी तो देखो यहाँ से u और y की बात हो रही है, तो u आपका ये हो गया और y आपका ये हो गया, तो देखो यहाँ पर इसका इधर आपका क्लोज गेट है, इसका इधर, तो देखो दोनों सिंबल आपके क्या हो रहे हैं, अपोजिट होने के नहीं, और जहाँ अपोजिट होते हैं वहां पर कोई रिलेशन प्रेजेंट होता नहीं है। तो उस केस में प्रेजेंट किया, तो जहाँ पर जब अपोजिट हो चुके तो आपका ये भी कैसा बनेगा, इनवैलिड, और ये भी कैसा होगा दोस्तों, इनवैलिड। और जब दोनों ही केस इनवैलिड हैं तो रूल नंबर फर्स्ट भी सही हो रहा है, वेरिएबल सेम है तो आपका रूल नंबर टू भी सही हो रहा है, और तीन नंबर में केस कौन सा अप्लाई हो रहा है दोस्तों, यहाँ पर केस नंबर टू थ्री सिंबल वाला, देखो ग्रेटर भी आ गया, लेस भी आ गया और इक्वल भी आ गया। तो उस केस में दोनों कंक्लूजन में एरो नहीं जाना चाहिए, तो उस केस में दोनों में एरो नहीं गया था, इस वजह से यहाँ पर भी क्या लग जाएगा दोस्तों, ईदर और लग जाता है। और एक और क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, पांच नंबर क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो इसमें कंडीशन क्या निकलती है, देखिए वाई से you we की ओर जाना है हमें, वाई से वी, वाई से जेड गई, जेड से एक्स तक पहुंचे, अब एक्स यहां पर है तो एक्स से डब्ल्यू पहुंचे और डब्ल्यू से वी तक पहुंच गए, एरो गया, मतलब यहां पर मैं लिख दे रहा हूं कि एरो गया। अब इस पूरे रास्ते में ये वाला कंक्लूजन सही करने के लिए यही सिंबल हर जगह पर होना चाहिए या फिर इसके साथ में इक्वल आना चाहिए। तो देखो यहां पर ये सिंबल हो, अब कॉम्बिनेशन मैंने बताया था इस सिंबल को सही करना है, इस सिंबल को अगर सही करना है तो आपके कॉम्बिनेशन क्या बनेंगे, या तो सारे के सारे सिंबल यही होने चाहिए या फिर ये हो और इसके साथ में क्या हो सकता है आपका इक्वल, तभी सही हो सकता है। जबकि यहाँ पर कई सारे सिंबल ऐसे दिख रहे हैं जहाँ पर ये वाला एरो यानी कि इक्वल सिंबल प्रेजेंट नहीं है। और एक कंडीशन भी थी आपकी कि इस वाले कंडीशन में आपका जो इक्वल सिंबल है आपका ब्रेक नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर कंडीशन अगर देख रहे हैं तो एरो तो जा रहा है, बट ये चीज क्या हो रही है आपकी, गलत हो रही है, ठीक है। अब आगे देखते हैं दूसरे वाले को, वी से वाई की ओर जाना है, वी से वाई की ओर, देखो वी से डब्ल्यू गए और डब्ल्यू से एक्स, क्या डब्ल्यू से एक्स जा सकते हो? नहीं ना, यहाँ पर एरो नहीं पहुंचा है। जब इस वाले केस में एरो नहीं पहुंचा और इस साइड में एरो पहुंच गया है, तो अरे एक बात बताओ, ये तो कंफर्म हो गया। अगर इसको मैं पूरा कंबाइन करके अगर लिख देता हूं तो ये वाली बात कंफर्म हो चुकी है कि जो v है ना वो हमेशा y से कैसा होगा, वो देख लेंगे। तो वहां पर आपका इस कंडीशन में देखें तो v कभी भी y से बड़ा नहीं हो सकता, ठीक है। देख लेते हैं एक बार, इसको देखो मिला के मैं लिख दे रहा हूँ तो वो देखो कैसे लिखा जाएगा। इसको मैं पहले लिख दूंगा फिर मैं इसको लिख दूंगा, यानी कि पहले y z x और इस तरीके से ये लिख दिया। अब x यहाँ से स्टार्ट कर देते तो x greater आपका w equal v। अब देखो अपना v और y की बात हो रही है, अगर v और y के अंदर देख लेते हैं तो आपका एक तो इक्वल सिंबल प्रेजेंट है, एक ये सिंबल प्रेजेंट है और आपका ये प्रेजेंट है। तो इन तीनों में देखें तो प्रायोरिटी किसको मिलती है, सबसे पहली प्रायोरिटी इसको मिलती है, सेकंड प्रायोरिटी इसको मिलती है, थर्ड प्रायोरिटी इसको मिलती है। तो एग्जैक्टली अगर y और v का रिलेशन बनाए तो आंसर क्या निकल के आएगा इस तरीके से। इसका अगर मैं उल्टा कर देता हूँ, यानी कि उल्टा इसलिए किया रहा है क्योंकि y इसमें राइट में इसमें लेफ्ट में, तो कंक्लूजन आपका v और आपका लेस देन और y, ये भी आपका दोनों केस आपके सेम हो गए।
अब एक चीज सोचो, इसमें क्या कह रहे हैं, we greater Y, जबकि आना क्या we less than Y. तो ये वाला जो केस है ना आपका, ये तो हंड्रेड परसेंट क्या हो गया, डेफिनेट फॉल्स के केस में आ चुका है, जबकि ईदर और के केस में बोला जाता है कि डेफिनेट फॉल्स नहीं होने चाहिए आपकी, ठीक है। तो ये आपका डेफिनेट फॉल्स हो गया, जबकि हमें क्या चाहिए, इनवैलिड चाहिए होते हैं, कैन नॉट से मतलब डाउट वाले केस में। तो ये तो कंफर्म हो गया ना आपका, ये गलत है, क्योंकि आप इस रिलेशन से चेक कर पा रहे हो, क्योंकि y और v के केस में देखें तो जो v है वो तो कभी भी आपका y से बड़ा हो ही नहीं सकता, ये तो हमेशा छोटा ही होगा। तो देखो कहीं ना कहीं जब अगर y आपका बड़ा होना है, तो y अगर बड़ा होना है तो उस केस में y का बड़ा होना इस फर्स्ट कंक्लूजन के अंदर प्रेजेंट हो पा रहा है, इसलिए कहानी सिर्फ इतने से ही निकल जाएगी, इसकी रिक्वायरमेंट आएगी नहीं। इस चक्कर में दोस्तों यहाँ पर आपका आइदर और नहीं लगेगा, इसमें कौन सा केस लग जाएगा, नीदर नॉर का केस प्रेजेंट हो जाता है। समझ लीजिए एक बार फिर से, यहाँ पर मैंने बताया था रूल नंबर क्या था कि आपके दोनों केस क्या होना चाहिए, इनवैलिड होने चाहिए, जबकि ये वाला इनवैलिड नहीं है, ये जो दे रखा वो डेफिनेट फॉल्स है, ये तो आपका अभी इनवैलिड है क्योंकि श्योर नहीं है कि ये वाला या ये वाला होगा इस केस में देखें तो, क्योंकि हमारा एग्जैक्ट आंसर क्या निकलेगा, वाई बड़ा निकलेगा, हमारा तो एग्जैक्ट ही है, बट इस वाले लाइन से हमें समझ में नहीं आ पा रहा भाई बड़ा भी हो सकता है और छोटा भी हो सकता है, सॉरी इक्वल भी हो सकता है। तो ये वाला केस तो इनवैलिड आ गया, बट ये वाला केस आपका डेफिनेट फॉल्स है, जबकि हमारा रूल नंबर फर्स्ट क्या कहता है कि दोनों कंक्लूजन क्या होने चाहिए दोस्तों, इनवैलिड आपके होने चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको क्लियर हो चुकी होगी। तो एक बार इस कंक्लूजन को मैं फिर से समझा दे रहा हूँ कि किस तरीके से हमने देखा। हमने देखा तो Y से यू वी की तरफ आपका एरो पहुंच गया, Y से Z, Z से X, X से W, W से V एरो पहुंच गया है। जबकि हमने बोला था केस नंबर थ्री, जब तीन सिंबल वाले केस होते हैं, जब तीन सिंबल वाले केस होते हैं तो वहां पर दोनों कंक्लूजन का एरो पहुंचना नहीं चाहिए डेस्टिनेशन तक, जबकि यहाँ एक का पहुंच गया, एक का नहीं पहुंचा। इस चक्कर में यहाँ पर क्या निकल के आ रहा है, इनवैलिड, सॉरी नीदर नॉर का केस प्रेजेंट होगा, ईदर और यहाँ पर प्रेजेंट नहीं करेंगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये चीज आपको परफेक्टली समझ में आ चुकी होंगी। एक बार इस चीज पर जरूर ऑब्जर्वेशन करिए, बट इस, अ, आपकी वीडियो को देखने से पहले आप एक बार पिछली वाली जो वीडियो उसको जरूर देखिए, जिससे आपको जो बेसिक फंडामेंटल है वो क्लियर होगा, देन आप इस ईदर और के केस को परफेक्टली समझ पाओगे। ठीक है दोस्तों, तो इस चैप्टर की भी आप प्रॉपरली प्रैक्टिस करिए और तैयारी करते रहिए। अगर आपको कोई भी समस्या आती है आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपके क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करूंगा। ठीक है दोस्तों, तो तैयारी करते रहिए। Thank you, all the best.